नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का i.b gs center में स्वागत है। मेरा नाम इंद्रभान, जो इस चैनल पर नया है कृपया सब्सक्राइब करें। आज हम क्या पढ़ने वाले हैं, आज Art and culture का बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक है मंदिर स्थापत्य। क्या बात करने वाले हैं मंदिर स्थापत्य। ये दोस्तों थोड़ा सा लेकिन आपको सही दिख रहा होगा, उससे कोई दिक्कत नहीं है। तो मंदिर स्थापत्य के बारे में देखें तो बात करते हैं, सबसे पहले हम बात करेंगे इसमें मंदिर स्थापत्य के अंग के बारे में, मंदिर निर्माण की शैलियाँ और प्रमुख मंदिर, इन तीनों के बारे में थोड़ा थोड़ा करके हम देखते हैं। तो मंदिर स्थापत्य के अंग कौन कौन से हैं? अधिष्ठान जिसे चबूतरा कहा जाता है, शिखर, शीर्ष, गर्भगृह, परकोटा या दीवार। परकोटा दीवार जो द्रविड़ शैली में दीवार यानी कि घेरे जाते थे बाउंड्री, उसी को परकोटा कहा जाता है। और गोपुरम ये द्रविड़ शैली से ही संबंधित है। गोपुरम ये प्रवेश द्वार, क्या प्रवेश द्वार जो होता है उसी को ही हम गोपुरम कहते हैं। तीन प्रकार की मंदिर निर्माण शैलियाँ हैं, नागर शैली, द्रविड़ शैली, बेसर शैली। ठीक है, नागर शैली हिमालय से विंध्य पर्वतमाला तक विकसित है। द्रविड़ शैली जो है कृष्णा नदी घाटी से कन्याकुमारी के बीच में, और बेसर शैली जो है विंध्य क्षेत्र से कृष्णा नदी के बीच में कौन सा विकसित है? बेसर नग, बेसर शैली। ठीक है, तो नागर एवं द्रविड़ का मिश्रण जो है कौन सा है? अगर क्वेश्चन पूछता है कि नागर और द्रविड़ शैली का मिश्रण कौन सा शैली है, तो बेसर शैली क्या या वेसर शैली। वेसर शैली जो है नागर और द्रविड़ का मिश्रण है। आगे बात करते हैं, तो ये यहाँ समझाने के लिए शिखर, शीर्ष और गर्भ गर्भगृह क्या क्या है। तो शिखर इसमें बात कर लेते हैं दोस्तों। क्या शिखर बहुत इंपॉर्टेंट है, ये नागर शैली में बना गया है। क्या ये नागर शैली में है? तो नागर शैली में एक वर्गा क्या गर्भगृह वर्गाकार होता था। क्या गर्भगृह जो होता था, ये क्वेश्चन ऐसे पूछता है टेक्निकली रूप से कि नागर शैली में गर्भगृह किस प्रकार का या आकार कैसा होता था, तो वर्गाकार होता था। और ये आपको दे रेखीय शिखर आपको दिख रहा होगा, यही है रेखीय शिखर, जो ये ढलाव चढ़ाव है यही इसी को कहा गया है रेखीय शिखर। तो ये क्वेश्चन पूछता है मंदिर में जो ऊपर चढ़ाव और ढलाव हमें देखने को मिलता है शिखर को, उस शिखर को कैसे रहता है नागर शैली में? तो नागर शैली में दोस्तों रेखीय शिखर हमें मिलता है। क्या नागर शैली की बात करें तो रेखीय शिखर हमें देखने को मिलता है। ओ ऊपर में क्या होता है, ऊपर में ये आमलक जिसपे ऐसे त्रिशूल और बहुत सारे कलश ऐसे बना के रखा जाता है मंदिरों में नागर शैली में। अगर आप उत्तर भारत के होंगे तो ये ऐसा देखने को मिलेगा। तो नागर शैली में गर्भगृह वर्गाकार होता है, गर्भगृह उसे कहा जाता है जहाँ पे भगवान की मूर्ति स्थापित होती है, और इसका शिखर रेखीय होता है। और ऊपर क्या, सबसे ऊपर नागर शैली में के मंदिरों में सबसे ऊपर क्या होता है, आमलक होता है। क्वेश्चन इसी प्रकार से पूछता है। तो ये नागर शैली का है। क्या ये नागर शैली का है? रेखीय शिखर और पिरामिड नुमा। ये पिरामिड नुमा आपको दिख रहा है, रेखीय शिखर रहता है, पिरामिड नुमा रहता है। ठीक है दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या इंपॉर्टेंट है ये।
इसी के साथ में आमलक और स्तूपिका वर्गाकार आयताकार गर्भगृह, ठीक है। आमलक और स्तूपिका, आमलक जो होता है और स्तूपिका जो हमें कहाँ देखने को मिलता है, स्तूपिका हमें देखने को मिलता है द्रविड़ शैली में, ठीक है। कहाँ? द्रविड़ शैली में। तो वर्गाकार और आयताकार ये दोनों हमें देखने को मिलते हैं द्रविड़ शैली में जो गर्भगृह होते हैं। आगे बात कर लेते हैं दोस्तों, अगले ये है, ये ये किस किस में है, ये द्रविड़ शैली का है। आप ये देख लीजिए मंदिर, पीछे हमने बात किया ना, नागर शैली और ये है द्रविड़ शैली, इसीलिए इसको हमने लिया है यहाँ पे। ये किस शैली संबंधित है, द्रविड़ शैली आपको दिख रहा होगा, द्रविड़ शैली, ठीक है। गोपुरम यानी कि द्वार ये है, परकोटा, इस मंदिर के चारों तरफ ऐसे दी, दीवार होती थी, इसी को परकोटा कहा गया। इस मंदिर के चारों तरफ दीवार यानी कि मंदिर को चारों तरफ दीवार से घेरी जाती थी, उसी उसी को ही परकोटा कहा गया। ये क्वेश्चन I S Y S में पूछता है, परकोटा संबंधित है तो दीवार से। गर्भगृह क्या है, आयताकार, ठीक है। पिरामिड नुमा शिखर है, देखो इसका ऐसे घटते बढ़ते घटते बढ़ते ये पिरामिड के आकार का आपको शिखर नुमा दिख दिख रहा है। जो शिखर है क्या है, पिरामिड नुमा है। ऊपर क्या है इसके, इसके ऊपर स्तूपिका। क्या नागर शैली में हमने क्या देखा, नागर शैली में जो था वो आमलक लगता था, क्या आमलक होता था, जबकि जबकि द्रविड़ शैली में स्तूपिका, क्या स्तूपिका, स्तूपिका हमें देखने को मिलता है नागर शैली में। और इसका जो शिखर है पिरामिड नुमा है। पीछे जो हम बात किए थे रेखीय शिखर किसके किसका है, तो नागर शैली का, ठीक है। एक एक करके हम यहाँ पे एक बार फिर से अंतर दोनों में, नागर शैली और द्रविड़ शैली में अंतर देख लीजिए। नागर शैली में क्या है, दीवारें नहीं होती हैं मंदिर के चारों तरफ, उसमें प्रवेश द्वार भी होता है नागर शैली में, तो उसे गोपुरम के नाम से जाना जाता है। गर्भगृह जो है वो वर्गाकार या आयताकार होता है किसके, नागर शैली में, जबकि इसमें भी द्रविड़ शैली में ये दोनों समानताएं हैं, आयताकार या वर्गाकार भी होता है। नागर शैली में जो पिरामिड शिखर जो है, ये इसी को शिखर कहा गया है, इसी को शिखर कहा जाता है। जो ये शिखर है ये नागर शैली में रेखीय है, और जबकि द्रविड़ शैली में पिरामिड नुमा शिखर है। नागर शैली में एकदम ऊपर मंदिर के ऊपर आमलक लगाया जाता है, जबकि द्रविड़ शैली में स्तूपिका का निर्माण किया जाता है। आगे दोस्तों द्रविड़ शैली, एक एक करके यहाँ पे हम सबसे पहले द्रविड़ शैली, तो मंदिर निर्माण की शुरुआत गुप्त काल से मानी जाती है। अगर हम सर्वप्रथम मंदिरों का निर्माण देखते हैं तो गुप्त काल से होता है। कालखंड क्या क्या है देखिए मंदिर निर्माण का, तो देख लीजिए, ये स्पष्ट आपको दिख रहा होगा मंदिर निर्माण से संबंधित काल कालखंड। तो हड़प्पा काल के जो हमें अवशेष मिले हैं, वैदिक काल के, बुद्ध काल या महाजनपद काल के, मौर्य काल के, मौर्योत्तर काल के, गुप्त काल या 319 ईस्वी और गुप्तोत्तर काल। सबसे ज़्यादा अगर मंदिर देखते हैं तो गुप्त गुप्त काल और गुप्तोत्तर काल, उसके पहले ये हमें सिर्फ साक्ष्य मिलता है। क्या साक्ष्य मिलता है मौर्योत्तर काल तक, ठीक है, मौर्योत्तर काल तक हमें सिर्फ साक्ष्य मंदिर के देखने को मिलते हैं। आगे बात करते हैं मंदिर निर्माण के तत्व, ठीक है, यानी कि मंदिर निर्माण में कौन-कौन से तत्व होते हैं, तो अधिष्ठान पीछे अभी हम पहले पहले ही देख चुके हैं कौन-कौन से दोस्तों, जैसे ये अभी हम आपको दिखा रहे हैं, ये आपको दिख रहा है, यही है, ये अंग है यानी कि तत्व जो मंदिर निर्माण में आवश्यक तत्व है। कौन कौन से? अधिष्ठान, शिखर, शीर्ष, गर्भगृह, परकोटा और गोपुरम। तो इन्हीं के बारे में हम एक एक करके अभी देखने वाले हैं, ठीक है। तो मंदिर निर्माण के तत्व में पहला है अधिष्ठान। अधिष्ठान में यह चबूतरे नुमा संरचना होती है जिसे आधार बनाकर मंदिरों का निर्माण किया जाता है। नागर शैली में अधिष्ठान एक आवश्यक तत्व है, जबकि द्रविड़ शैली में यह आवश्यक नहीं है। तो इम्पॉर्टेंट है कुछ ये क्वेश्चन अगर पूछेगा ऐसे तो अधिष्ठान किसके लिए आवश्यक है? नागर शैली के लिए है, ठीक है। आवश्यक है किसके लिए है? नागर शैली के लिए। द्रविड़ शैली में क्यों आवश्यक नहीं है? क्योंकि द्रविड़ शैली में जो मंदिर निर्माण किए जाते हैं, जो अधिष्ठान होता है वो एक चबूतरा होता है। क्या चबूतरा है होता है दोस्तों, ठीक है। एकाश्म चबूतरा यानी कि एकाश्म पत्थर, एक ही पत्थर को काट के चबूतरा निर्माण किया जाता है, इसलिए उसमें यानी कि अगर हम बात करें फाउंडेशन की ज़रूरत नहीं पड़ती है द्रविड़ शैली में, जबकि नागर शैली में हमें अधिष्ठान यानी फाउंडेशन की ज़रूरत पड़ती है। और बात करते हैं अगला, गर्भगृह बहुत इंपॉर्टेंट है। यह मंदिर का सर्वाधिक पवित्र भाग होता है जिसमें किसी देवी देवता की प्रतिमा स्थापित की जाती है। नागर शैली में यह वर्गाकार होता है, जबकि द्रविड़ शैली में द्रविड़ शैली में गर्भगृह कैसा होता है? आयताकार होता है। इसे अपने दिमाग में दोस्तों छाप लीजिए। और अब शिखर की बात करते हैं। एक में शिखर द्रविड़ शैली में पिरामिड होता है, उसमें रेखीय होता है ना। तो गर्भगृह के ऊपर विशाल निर्मित संरचना को शिखर कहा जाता है। परिभाषा क्या है शिखर का? गर्भगृह के ऊपर विशाल निर्मित संरचना को शिखर कहा जाता है। नागर शैली में क्या? नागर शैली में शिखर रेखीय होता है और शीर्ष पर आमलक बनाया जाता है, संरचना होती है। जबकि द्रविड़ शैली में शिखर पिरामिड नुमा आकार होता है, जबकि शीर्ष पर क्या स्तूपका का निर्माण किया जाता है। अब बात करते हैं गोपुरम। तो मंदिर का प्रवेश द्वार क्या? मंदिर का जो है प्रवेश द्वार क्या होता है? गोपुरम होता है। आगे बात करते हैं दोस्तों, द्रविड़ शैली का सर्वप्रमुख अंग क्या? द्रविड़ शैली का ये सर्वप्रमुख अंग है कौन सा? आ, कौन सा दोस्तों? परकोटा, ठीक है। परकोट गोपुरम, सॉरी दोस्तों, गोपुरम जो है ये सबसे दो चीज़ें आवश्यक है द्रविड़ शैली में, एक परकोटा या दीवार और दूसरा क्या? गोपुरम। तो ये गोपुरम भी एक आवश्यक अंग है। यह अत्यधिक विशाल एवं अलंकृत होता है, ठीक है। जो आपको गोपुरम होता है, द्वार होता है, बहुत ज़्यादा वहाँ पे अलंकृत किया जाता है। गोपुरम की यह विशालता तत्कालीन आर्थिक राजनीति की की समृद्धि को भी दर्शाता है। क्या जो हम आपके गोपुरम में अलंकृत किया गया है गोपुरम को द्रविड़ शैली में, ये राजनीतिक समृद्धि का भी संकेत हमें देता है। आगे बात करते हैं परकोटा, इंपॉर्टेंट है परकोटा दीवार। द्रविड़ शैली में मंदिरों का एक परकोटा या दीवार से घेरा जाता है। नागर शैली में मंदिरों के लिए यह पर्याय नहीं मिलता है, नागर शैली में देखने को नहीं मिलता है। और बात कर लेते हैं दोस्तों मंदिर निर्माण शैली। क्या मंदिर निर्माण शैली में कौन कौन से हम बात कर चुके हैं, तीन शैलियां हैं, नागर शैली, द्रविड़ शैली, बेसर शैली। तो सबसे पहले एक एक करके नागर शैली के बारे में बात करते हैं। तो नागर शैली जो है, नागर शैली में मंदिर चतुष्कोणीय, ठीक है, होते थे। चतुष्कोणीय किस काल में होते थे? तो नागर शैली में गर्भगृह वर्गाकार तथा मंदिर का शिखर रेखीय एवं शीर्ष आमलक संरचना होती थी। शीर्ष पर क्या होता था? एक आमलक संरचना होती थी, पीछे हमने दिखाई दिया है। आगे बात करते हैं, आगे इसी में नागर शैली में बताया गया है कि मंदिरों में एक मंडप यानी कि सभा भवन तथा दक्षिणापथ होता है। यह मंदिर उत्तर भारत में हिमालय से विंध्य पर्वतमाला तक दिखाई पड़ते हैं। इस क्षेत्र में उड़ीसा के मंदिर शुद्ध नागर शैली का प्रतिबिंब करते हैं। क्यों? लिंगराज मंदिर जो है दोस्तों इंपॉर्टेंट है। लिंगराज मंदिर जो है इसका एकदम शुद्ध रूप हमें देखने को मिलता है नागर शैली का। क्या नागर शैली का, नागर शैली का जो लिंग लिंगराज मंदिर है उड़ीसा में स्थित है, वो शुद्ध नागर शैली में बनाया गया है। आगे बात करते हैं तो द्रविड़ शैली, क्या दूसरा क्या है? द्रविड़ शैली। तो इस शैली का मंदिर अष्टकोणीय होता है, जबकि चतुष्कोणीय नागर शैली उसका दो गुना यानी कि अष्टकोणीय कौन होता है? द्रविड़ शैली। बात करते हैं इसके बारे में भी दोस्तों, तो अष्टकोणीय संरचना से युक्त होता है द्रविड़ शैली। इसमें गर्भगृह आयताकार तथा शिखर पिरामिड आकार का होता है, ठीक है। इसके शीर्ष पर स्तूपिका की संरचना बनाई जाती है, मिलती है। यह मंदिर कृष्ण कृष्णा नदी की घाटी से कन्याकुमारी तक मिलता है। इंपॉर्टेंट है दोस्तों, इसे दिमाग में छाप लीजिए। कृष्णा नदी घाटी से लेके कन्याकुमारी, क्या कन्याकुमारी नदी के बीच में कौन मिलता है? तो द्रविड़ संरचना हमें देखने को मिलता है। आगे बात करते हैं, इंपॉर्टेंट है ये भी, कह रहा है द्रविड़ शैली के मंदिर, क्या द्रविड़ शैली के जो मंदिर हैं, एक मिनट दोस्तों जूम कर लेते हैं तभी दिखेगा अच्छा। द्रविड़ शैली के मंदिर सामाजिक आर्थिक गतिविधियों से में संलग्न होते थे। क्यों? जैसे अभी बात करते हैं, यह मंदिर उत्पादन एवं व्यापार का हिस्सा लेते थे, यानी कि उत्पादन में भी भाग लेते थे और व्यापार भी करते थे। कैसे? उत्पादन में ये बड़े बड़े ज़मीनों पे अपने खेती करवाते थे, तो इस प्रकार उत्पादन करते थे। व्यापार सूद पे पैसा देते थे, यानी कि ब्याज पर ये पैसा देते थे जिससे व्यापार को बढ़ावा मिले। कितना लेते थे? बारह दस परसेंट दोस्तों। विभिन्न वस्तुओं के निर्माण एवं आर्थिक गतिविधियों के संदर्भ में कर्ज भी देता था, ठीक है, इसीलिए पहले बता चुके हैं, ये बैंक का भी कार्य करता था, ठीक है। तो दक्षिण में दक्षिण शैली में जो यानी कि द्रविड़ शैली में जो दक्षिण भारत में मंदिर बने हैं वो बैंकों का भी कार्य करते थे, ऐसे क्वेश्चन आ चुका है, और उस पर ब्याज प्राप्त करते थे। आगे बात करते हैं दोस्तों, यह मंदिर यानी कि यह मंदिर बैंकिंग गतिविधियों से जुड़े होते थे। यह भूमिका उन्हें उत्तर भारत के मंदिरों से अलग करती है दक्षिण भारत की अपेक्षा, ठीक है। साथ ही दक्षिण के मंदिर सामाजिक उत्सव जैसे विवाह आदि कार्यों के केंद्र भी होते थे। तो दक्षिण दक्षिण भारत में क्या होता था, मंदिरों में ही शादी विवाह और मुंडन बहुत सारे कार्य का वहीं मंदिर के ही अंदर किए जाते थे। इसलिए मंदिरों का आकार प्रकार भी बहुत बड़ा होता था, क्या अष्टकोणीय यानी कि विशाल होता था, क्योंकि वहाँ पे शादी विवाह ये सब भी कार्य किए जाते थे। आगे बात करते हैं बेसर शैली, क्या तीसरा क्या है, बेसर शैली, इंपॉर्टेंट है बेसर शैली। तो ये किसका मिला जुला रूप है दोस्तों, बेसर शैली? तो ये नागर और द्रविड़ का मिला जुला रूप है बेसर शैली। बात करते हैं मंदिर निर्माण की बेसर शैली में नागर एवं द्रविड़ शैली का मिश्रण मिलता है। यह शैली विंध्य पर्वतमाला से कृष्ण कृष्णा नदी घाटी के बीच में हमें देखने को मिलता है। कौन? बेसर शैली। तो क्वेश्चन इसी प्रकार से भी पूछा जाता है। आ, आगे बात करते हैं थोड़ा दोस्तों, क्या कह रहा है देख लीजिए। तो नदी नदी घाटी यानी कृष्णा नदी घाटी के क्षेत्रों में मिलता है कौन सा, बेसर शैली। इस शैली की को चालुक्य, राष्ट्रकूट एवं होयसल शासकों ने संरक्षण प्रदान किया था। जो बेसर यानी कि बेसर जो टाइप की शैली है, क्या दोस्तों बेसर जो शैली है उसको कौन कौन से राजा आश्रय दिए थे, तो चालुक्य, राष्ट्रकूट और होयसल ने दिया था। होयसल शासकों द्वारा मैसूर के क्या, मैसूर के हेलविडे, क्या हेलविडे में बनाया गया होयसलेश्वर मंदिर, क्या होयसलेश्वर मंदिर का उल्लेख हमें मिलता है। ये किसका उल्लेख मिलता है, ये बेसर नगर, बेसर बेसर शैली में स्थापित होयसल होयसलेश्वर जो मंदिर है ये उदाहरण है, इसका शुद्ध उदाहरण है, ठीक है, बेसर शैली का। नागर शैली की प्रमुख मंदिरें, अब मंदिरों का यानी कि नागर शैली, द्रविड़ शैली और बेसर शैली में जो मंदिर प्रमुख हैं उनका भी हम देख लेते हैं। तो एक एक करके यहाँ पे हम चर्चा कर लेते हैं। जो आगे हमने माइंड मैप पढ़ाया था उसी के अनुसार हम इसको पढ़ा रहे हैं, क्योंकि अभी हम आपको दिखा देते हैं दोस्तों एक बार फिर से कि हमें क्या देख रहे हैं, क्या पढ़ रहे हैं। ये देखिए, ये प्रमुख मंदिर, तीसरा क्या टॉपिक था इसमें, प्रमुख मंदिर। तो इन्हीं के बारे में हम देखने वाले हैं। यहाँ तक हम पढ़ चुके हैं, ठीक है, यहाँ तक हम पढ़ चुके हैं। अब प्रमुख मंदिर का एक एक करके हम प्रमुख मंदिर देखने वाले हैं। बात करते हैं, एक मिनट, प्रमुख मंदिर के अंदर दोस्तों नागर शैली के प्रमुख मंदिर पहला देखते हैं तो गुप्तकालीन मंदिर। गुप्तकालीन मंदिरों का निर्माण एक ऊंचे चबूतरे पर होता था। एक ऊंचे चबूतरों पर ये लोग अपना मंदिर निर्माण करवाते थे, जिस पर चढ़ने के लिए चारों ओर सीढ़ियां बनी होती थी। मंदिरों के भीतर एक गर्भगृह होता था जहां देवी देवताओं की मूर्तियां स्थापित की जाती थी। ठीक है, गर्भगृह में ही देवी देवताओं की मूर्तियां स्थापित की जाती हैं। आगे बात करते हैं दोस्तों, गर्भगृह में एक प्रवेश द्वार होता है। क्या? गर्भगृह के अंदर प्रवेश द्वार होता है जो अलंकृत होता था तथा इसके चारों ओर घूमने का स्थान बना होता था। यानी कि मंदिर को घूमने के लिए, चारों तरफ घूमने के लिए कुछ स्थान छोड़ दिया जाता था गलियारे के रूप में, जिसे दक्षिणा पथ, क्या प्रदक्षिणा पथ कहा गया है। क्या प्रदक्षिणा पथ इसे ही को ही कहा गया है दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट है। प्रदक्षिणा पथ किसे कहा गया है? तो जो घूमा जाता है मंदिर के चारों तरफ उसी को प्रदक्षिणा पथ कहा गया है। मंदिर की छत प्रायः समतल होती थी, किंतु कुछ मंदिरों में शिखर युक्त भी बनने लगे थे। किस काल में? गुप्त काल में। जैसे, जैसे इंपॉर्टेंट देवगढ़ का दशावतार मंदिर इसीलिए फेमस है क्योंकि ये शिखर युक्त मंदिर पहली बार हमें देखने को मिलता है। देवगढ़ का दशावतार मंदिर ये झांसी में है। मंदिर मुख्यतः पत्थरों से बनते थे, किंतु, किंतु किस काल में? तो दोस्तों ये गुप्त काल में, गुप्त काल की बात हो रही है। कुछ मंदिर ईंट से भी बनाए गए हैं, बनाए जाने लगे, जैसे कानपुर का भीतर गांव जो मंदिर है, एवं सिरपुर का मंदिर, यही इंपॉर्टेंट है प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू के दृष्टि से या टीजीटी पीजी के दृष्टि से। जो ये मंदिरें हैं, मंदिर निर्माण किए गए हैं, यही संबंधित हैं। जैसे भीतरगांव मंदिर, सिरपुर मंदिर, दशावतार मंदिर, ये सब पूछे जाते हैं कहाँ पे, किस स्थान पे ये स्थित हैं और किससे संबंधित हैं, किस काल में बने हैं। मंदिर का भीतरी भाग सादा होता था, ठीक है, और चौखट, चौ, चौखट पर चौखट पर शंख का, किसका दोस्तों, शंख का चिन्ह बना होता था, चौखट पर बनाया जाता था। गुप्तकालीन मंदिरों में मध्य प्रदेश में बना तिगवा का विष्णु मंदिर बहुत इंपॉर्टेंट है ये मत गुप्तकालीन में, ठीक है। तो एवं नचना कुठान का पार्वती जो मंदिर है ये बहुत फेमस है, नचना कुठान का पार्वती मंदिर, इसके साथ में तिगवा का विष्णु मंदिर, ठीक है, तिगवा का विष्णु मंदिर, ये दोनों कहाँ पे हैं? मध्य प्रदेश में है। तिगवा मध्य प्रदेश में है, यहाँ पे विष्णु मंदिर का निर्माण किया गया है पत्थरों से। नचना कुठान, नचना कुठान ये भी पत्थरों से ही निर्मित किए गए हैं, ये भी मध्य प्रदेश में ही स्थित है। नचना कुठान में कौन से मंदिर है? पार्वती का मंदिर हमें देखने को मिलता है, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इस स्लाइड से हमें क्या क्या, भीतर गांव का मंदिर, सिरपुर मंदिर, नचना कुठान मंदिर और तिगवा का विष्णु मंदिर, यही आपको याद रखना है, दिमाग में छापना है। आगे बात करते हैं दोस्तों, आगे उड़ीसा मंदिर समूह, क्या उड़ीसा मंदिर समूह बहुत इंपॉर्टेंट है ये उड़ीसा मंदिर जो समूह हमें देखने को मिलता है। तो जगमोहन सभा भवन, ठीक है, पिष्ट अधिष्ठान या चबूतरा, जो हमें क्या देखने को मिलते हैं विशेषताएं उड़ीसा मंदिर समूह में, तो जगमोहन देखने को मिलता है, जिसे जगमोहन हम किसे कहा जाता है, सभा भवन जो हमें स्थित वहाँ पे मंदिर में होते थे उसी को जगमोहन कहा गया है। पिष्ट, पिष्ट अधि अधिष्ठान या चबूतरा यानी कि मंदिर का फाउंडेशन जो होता है उसी को किसमें, उड़ीसा मंदिर समूह में पिष्ट कहा गया है। मस्तक, मस्तक इसमें उड़ीसा मंदिर में मस्तक कहा गया है किसे, शीर्ष को। और गंडी, गंडी का उपयोग शिखर के लिए किया गया है और देवल या डंडल जो है गर्भगृह के लिए, ठीक है। ये उड़ीसा मंदिर के विशेषताएं हैं, उड़ीसा मंदिरों से संबंधित यही शब्द उपयोग किया गया है। जैसे जगमोहन सभा भवन, पिष्ट जो मन, पिष्ट जो भाग है वो चबूतरा होता था उड़ीसा मंदिर में। उड़ीसा मंदिर में जो शीर्ष है उसे मस्तक कहा जाता है, शिखर को क्या कहा गया है, गंडी कहा गया है और देवल को गर्भगृह कहा गया है। आगे बात करते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों दूसरा जो ये है उड़ीसा से संबंधित ही मंदिर में, तो उड़ीसा के प्रमुख मंदिरों में पुरी के निकट बना कोणार्क का सूर्य मंदिर, इसका निर्माण तेरहवीं शताब्दी में गंग वंश के शासक नरसिंह देव प्रथम ने करवाया था। यानी कि ये क्वेश्चन पूछता है कोणार्क का सूर्य मंदिर कहाँ स्थापित है, तो उड़ीसा में स्थापित है। किस शासक ने बनवाया, तो गंग शासक नरसिंह वर्म, वर, नरसिंह देव वर्मन ने बनवाया। और किस शताब्दी में बनवाया गया, तो तेरहवीं शताब्दी में बनवाया गया, ठीक है। या घोड़े द्वारा खींचे जाने वाले विशाल पहियों से युक्त सूर्य देव के आकाश रथ की परिकल्पना पर आधारित है। बहुत इंपॉर्टेंट है, जो कोणार्क मंदिर है वो किस पे आधारित है, सूर्यदेव के आकाश रथ पे आधारित बनाया गया, ठीक है, कोणार्क मंदिर। इस मंदिर के अंदर अलंकरण, अलंकरण भी मिलता है जो पृथ्वी में, जो पृथ्वी में जीवन के अंदर एवं सूर्य की ऊर्जा देने की शक्ति को दर्शाता है। दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है ये सब लाइन जो हम घेर रहे हैं। इस मंदिर में, इस मंदिर को ब्लैक पैगोडा मंदिर भी कहा जाता है, यानी कि जो उड़ीसा समूह का मंदिर है उसे ब्लैक पैगोडा मंदिर समूह के अंतर्गत रखा गया है। इसके साथ साथ में क्या क्या इंपॉर्टेंट है ये भी देख लेते हैं थोड़ा सा। तो बात करते हैं दोस्तों, इसी तरह पुरी के जगन्नाथ मंदिर का निर्माण 1110 ईस्वी में अवंती वर्मन चोडगंगा ने, चोडगंग ने क्या, चोडगंग ने करवाया था। इसका किसका, ब्लैक पैगोडा यानी ये जगन्नाथ मंदिर, सॉरी जो पुरी में जगन्नाथ मंदिर है इसको किसने बनवाया था, तो चोडगंग ने बनवाया था, अवंती वर्मन चोडजंग, चो, चोडगंग ने। तो भुवनेश्वर में स्थित लिंगराज मंदिर का निर्माण सातवीं सदी के सातवीं शताब्दी में ययाति केसरी, ये इंपॉर्टेंट है, जो लिंगराज मंदिर है ये नागर शैली का विशुद्ध मंदिर है और इसे किसने बनवाया था? सातवीं शताब्दी में ययाति केसरी ने बनवाया था। बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ये सब अपने का दिमाग में छाप लीजिए क्योंकि बहुत बार क्वेश्चन आया। अब खजुराहो मंदिर समूह देख लेते हैं तो बुंदेलखंड के चंदेल शासकों ने दसवीं शताब्दी में मंदिरों का निर्माण करवाया। या नागर शैली में मंदिर बने हैं। ये जो खजुराहो के मंदिर हैं नागर शैली में बनाए गए हैं, जो शैव, वैष्णव और जैन धर्म, यही तीन इंपॉर्टेंट है। यानी कि खजुराहो मंदिर किस किन धर्म से संबंधित है? I S P C S और टीजीटी पीजीटी सभी एग्जामों में यही क्वेश्चन पूछता है कि खजुराहो के जो समूह मंदिर है किस धर्म से संबंधित है, तो शैव, वैष्णव, शाक्त और जैन धर्म से संबंधित है। इसलिए एक विद्वान ने कहा, इसीलिए जो ये तीनों है इसी से संबंधित एक विद्वान कहता है कि खजुराहो के मंदिर सांप्रदायिक सौहार्द के प्रेरणा से निर्मित हुए हैं, क्योंकि तीनों धर्म के हम यहाँ पे मंदिर देखते हैं तो ये किसका उदाहरण है? सांप्रदायिक या सांप्रदायिक सौहार्द का या पंथ निरपेक्ष का। खजुराहो के मंदिर का निर्माण खुले स्थान पर हुआ है। कहाँ पे? खुले स्थान पे कराया गया है खजुराहो का मंदिर, और इसके चारों ओर कोई दीवार नहीं मिलती है क्योंकि ये गुफा है। यह मंदिर बलुआ पत्थरों से बना हुआ है, अर्थात बलुआ पत्थरों को काट कर, एकाश्म बलुआ पत्थर को काट कर दोस्तों, एकाश्म बलुआ पत्थर को काट कर खजुराहो मंदिर का निर्माण किया जाता है। जबकि दिलवाड़ा का जो जैन मंदिर है वो संगमरमर पत्थर से बना है। आगे पूछते हैं, आगे बात करते हैं, आगे ये भी इम्पोर्टेंट है, क्या कह रहा है? तो कह रहा है दोस्तों तीसरा है क्या, मंदिर एक ऊंचे अधिष्ठान पर बनाया बनाया गया है। मंदिर जो बनाया गया है उदय ऊंचे अधिष्ठान, तो अधिष्ठान किसे कहा गया है? अधिष्ठान किसे कहा गया दोस्तों? अधिष्ठान उस समय फाउंडेशन को कहा जाता था, जहां अत्यंत भव्य शिखर एवं जालीदार खिड़कियों का निर्माण देखने को मिलता है। ठीक है, खजुराहो में मंदिर के शिखर पर आमलक या कलश की संरचना भी मिलती है। ठीक है, तथा गर्भगृह के प्रवेश द्वार को सजाया गया है। कहाँ पे? ये जो खजुराहो के मंदिर बने हुए हैं। यहाँ के यहाँ बने मंदिर पंचायतन शैली में मिलते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट है पंचायतन शैली, ठीक है, जिसके तहत एक मुख्य मंदिर तथा चार कोने पर अन्य मंदिर बने होते हैं, इसीलिए इसे पंचायतन यानी कि पांच मंदिर इसमें बनाए जाते थे। इस शैली में एक ही स्थल पर पांच शैली, पांच मंदिर बनाए जाते हैं, इसीलिए इसको पंचायतन शैली कहा गया है। एक मंदिर जो है बीच में रहता था और बाकी उसके उस मंदिर के चारों किनारे एक एक छोटे छोटे मंदिर बनाए जाते थे, इसी कारण इसे पंचायतन शैली कहा गया है।
और दोस्तों इम्पोर्टेंट खजुराहो में क्या क्या, खजुराहो के प्रमुख मंदिरों में कंदरिया महादेव मंदिर, लक्ष्मण मंदिर, चतुर्भुज मंदिर, पार्श्वनाथ के मंदिर बहुत इंपॉर्टेंट है। तो हम बात करते हैं जो खजुराहो का मंदिर है दोस्तों, वो तीन समूहों में बांटा गया है। देखिए इसमें दिया है ना, तो पूर्वी समूह, पश्चिमी समूह और दक्षिणी समूह। क्या? पूर्वी समूह, पश्चिमी समूह और दक्षिणी दक्षिणी समूह। तो हम बात करते हैं एक एक करके। जो ये पार्श्वनाथ मंदिर है ये पूर्वी समूह का मंदिर है। किस समूह का मंदिर है दोस्तों? ये पूर्वी समूह का मंदिर है, क्योंकि पूर्वी समूह में हमें जैन धर्म के मंदिर जैसे पार्श्वनाथ का मंदिर और शांतिनाथ का मंदिर जो है बनाया गया है। और किस के जो पूर्वी भाग है खजुराहो का, किस यानी कि जैन धर्म के किस संप्रदाय से है, तो दिगंबर संप्रदाय से माना गया है, यानी कि जुड़ाव माना गया है। महादेव मंदिर, लक्ष्मण मंदिर, चतुर्भुज मंदिर ये पश्चिमी में स्थित है। क्या? पश्चिमी खजुराहो के पश्चिमी समूह के मंदिर है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है। और एक है दक्षिणी समूह। क्या? दक्षिणी समूह। तो दक्षिणी समूह में दोस्तों इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जैसे वराह मंदिर, क्या वराह, वराह मंदिर जो है, वराह मंदिर, शिव का मंदिर, विष्णु का मंदिर, तीन ये मंदिर जो है ये ये तीनों हमें कहाँ मिलते हैं? ये दक्षिणी समूह में। और इसके साथ साथ में यानी कि पश्चिमी समूह की बात करें, जैसे कंदरिया महादेव बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बार uppcs आईएएस में ये क्वेश्चन पूछा गया है, कंदरिया महादेव। इसके साथ साथ में चौंसठ योगनी मंदिर, क्या चौंसठ योगनी मंदिर और पार्वती मंदिर, ये भी पश्चिमी समूह, पश्चिमी यानी कि खजुराहो के पश्चिमी समूह की मंदिर है, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट है, जो चीज़ बताए इसे आप समझ लीजिए और दिमाग में भी छाप लीजिए। अब राजस्थान एवं गुजरात के मंदिर के बारे में बात कर लेते हैं थोड़ा थोड़ा करके, क्या क्या है दोस्तों राजस्थान और गुजरात में। तो राजस्थान एवं गुजरात के सोलंकी शासकों द्वारा विभिन्न मंदिरों का निर्माण हुआ। राजस्थान में आबू पर्वत पर दिलवाड़ा का जैन मंदिर नागर शैली में बना है। इसका निर्माण सोलंकी शासक भीम प्रथम के मंत्री बिमल शाह, क्या बिमल शाह ने करवाया था। तो क्वेश्चन यहाँ से पूछेगा कि जैन दिलवाड़ा का जैन मंदिर किसने बनवाया था, तो बिमल शाह ने बनवाया था। मंदिर में बने गुंबद एवं प्रवेश द्वार अत्यंत आकर्षक है। प्रवेश द्वार पर क्या, प्रवेश द्वार पर आगे बात करते हैं, प्रवेश द्वार पर नौ ग्रहों, क्या दोस्तों नौ ग्रहों का अंकन इसकी उल्लेखनीय विशेषता है। अगर हम बात करें नौ ग्रहों की जो हमें देखने को मिलता है, क्या नौ ग्रहों की विशेषता दोस्तों, तो ये सोलंकी वंश में हमें देखने को मिलता है। यह मंदिर संगमरमर से बना है। मंदिर में छत के के केंद्रीय भाग में बने हुए कोष्टक मेहराब की संरचना प्रतीत होती है, ठीक है। मंदिर में ऐसा लगता है कोष्टक बनाया है, मेहराब बनाया गया है, जबकि वास्तव में ये मेहराब नहीं है। आपको देखने पे लगेगा कि नहीं ये मेहराब बना है, जबकि वास्तव में मेहराब नहीं है ये।
देखिए यही है, ये है कोष्टक, ठीक है, ये कहाँ का है, मेहराब वाला, ठीक है। ये क्वेश्चन आप देखिए ऐसे जैसे लग रहा है ये मेहराब बना हुआ है, लेकिन मेहराब ना बना के ये क्या एक चित्रकारी किया गया है दोस्तों, ठीक है, चित्रकारी। आगे बात करते हैं, इंपॉर्टेंट चीज़ है गुजरात। गुजरात में बलुआ पत्थर से बने हुए मंदिरें उल्लेखनीय है। इनमें सोलंकी शासक भीम प्रथम द्वारा 1026 में बनवाया गया मुंडेरा का सूर्य मंदिर बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत बार यह question UP PCS, RO ARO, Bihar PCS सब में ये क्वेश्चन पूछा गया है कि मुंडेरा का क्या, मुंडेरा का जो सूर्य मंदिर है कहाँ पे है, तो ये गुजरात में है दोस्तों। किस पत्थर से बना है, तो बलुआ पत्थर से बना है। और किसने बनवाया, तो भीम, भीमदेव प्रथम, क्या भीमदेव प्रथम ने बनवाया है, भीमदेव प्रथम ने इसको बनवाया है 1026 में। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बहुत बार ये पूछा गया है। अब पल्लव के बारे में देख लेते हैं। पल्लव स्थापत्य कला, पल्लव कला मंदिर स्थापत्य की द्रविड़ शैली से संबंधित है। तो जो पल्लव बनवाते थे वो द्रविड़ से संबंधित है क्या दोस्तों, द्रविड़ से। और जबकि सोलंकी और सोलंकी राष्ट्रकूट ये जो संबंधित है ये नागर शैली से संबंधित है। पल्लवों ने वास्तुकला को काष्ठ कला से मुक्त कर दिया। क्या, वास्तुकला को काष्ठ कला से मुक्त कर दिया, अर्थात जो काष्ठ कला पे चित्रकारी की जाती थी पल्लव क्या किए, उसे वास्तुकला में अर्थात मंदिरों के में भी देखने को मिलने लगा। यानी कि पहाड़ियों को काट कर मंदिर निर्माण की नई शैली का विकास किया गया। किसके काल में, पल्लव स्थापत्य के काल में दोस्तों। तो पल्लव में अगर हम देख लें तो शासकों के आधार पर, क्या शासकों के नाम के आधार पर चार प्रकार की शैलियां में विकसित दे, देखने को मिलती हैं। कौन कौन से चार वो हैं देख लीजिए। चार का नाम क्या कौन कौन सा है, जैसे महेंद्र वर्मन शैली, तो इनमें चट्टान को काट कर मंदिरों का निर्माण किया गया। यहाँ मंदिरों को मंडप कहा गया। क्या मंदिरों को मंडप कहा गया। या मंडप साधारण स्तंभों से युक्त था। किससे, साधारण, इसमें स्तंभ यानी कि बहुत ज़्यादा चित्रकारी या अलंकृत नहीं किए गए हैं। इनके पिछले भाग में गर्भगृह बना हुआ है। यहाँ पर बने पंच पांडव की गुफा मंदिर जो है बहुत इंपॉर्टेंट है। किससे, महेंद्र वर्मन शैली से दोस्तों, ठीक है। तो यहाँ पे पंच पांडव गुफा मंदिर में एक तरफ कृष्ण को गोवर्धन पर्वत उठाए हुए दिखाया गया है, तो दूसरी तरफ उन्हें गाय दुहाते हुए भी दिखाया गया है। किसमें, पंच पांडव गुफा मंदिर में, ठीक है। पंच पांडव गुफा मंदिर में क्या गोवर्धन पर्वत एक तरफ उठाया है, दूसरी तरफ गाय दुहाते हुए दिखाया गया है। आगे बात करते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है मामल्ल शैली, ठीक है। मामल्ल शैली तो नरसिंह, नरसिंह वर्मन फर्स्ट द्वारा, तो इस शैली के अंतर्गत जिन मंदिरों का निर्माण किया गया उन्हें रथ कहा गया, ठीक है, रथ पैगोडा दोस्तों, ठीक है।
जगन्नाथ जो मंदिर है, रथ पैगोडा, ठीक है, इसी संबंधित है। वो मामल्ल शैली से में ही बनाया गया है, ठीक है। किस शैली में? जो लाल कृष्ण आडवाणी मुद्दा उठाए थे रथ यात्रा वाला, जि, जिसे बिहार में लालू ने रोक दिया था, तो ये जो है शैली किसमें बना है? मामल्ल शैली का उदाहरण है। तो रथ मंदिर एकाश में हो, अर्थात एक ही पत्थर से बनाए गए हैं, अर्थात एक ही पहाड़ को काट कर बनाए गए हैं। इन रथ मंदिरों को सामूहिक रूप से सप्त पैगोडा कहा गया है। क्या? सप्त पैगोडा कहा गया है। क्यों? अभी बात कर लेते हैं। इनमें धर्मराज का रथ मंदिर सबसे बड़ा है। तो क्वेश्चन पूछता है, जो सप्त पैगोडा मंदिर है दोस्तों, या मामल्ल शैली का जो मंदिर है, उसमें सबसे बड़ा जो मंदिर है कौन सा मंदिर है? तो उसमें धर्मराज यानी युधिष्ठिर का जो रथ मंदिर है सबसे बड़ा मंदिर है, और इसके शासक नरसिंह वर्मन की मूर्ति भी बनी हुई इसमें, ठीक है। द्रौपदी रथ जो है सबसे छोटा है। अन्य रथ मंदिर में, अन्य रथ जो है मंदिर में ही क्या कौन कौन से हैं? अर्जुन रथ, भीम रथ, गणेश रथ, ठीक है, प्रमुख है। ये रथ मंदिर आठ मंदिरों का समूह है, यानी कि ये मंदिर जो है, ये रथ मंदिर जो है, यानी कि सप्त पथ, सप्त पैगोडा जो मंदिर है, आठ मंदिर इसके अंतर्गत हैं, जैसे युधिष्ठिर का मंदिर और युधिष्ठिर का मंदिर, द्रौपदी का रथ, ठीक है, और अर्जुन रथ, भीम रथ, गणेश रथ, इसी प्रकार से आठ मंदिर इसमें देखने को मिलता है। राजसिंह शैली बहुत इंपॉर्टेंट है, नरसिंह तृतीय शैली से कहा जाता है। तो ये चारों शैलियों में से एक ये तीसरी शैली है राजसिंह शैली। इसके बारे में भी हम देख लेते हैं दोस्तों क्या क्या है इसके अंतर्गत। तो इस शैली में मंदिर ईंट एवं पत्थरों से बने, अर्थात इस जो यह राजसिंह शैली है इसमें मिश्रण देखने को मिलता है ईंट और पत्थर के, अर्थात इमारती इमारती जो है इमारती मंदिर बनने लगे। इस शैली का प्रमुख मंदिर कांची का कैलाश मंदिर, कैलाशनाथ मंदिर बहुत इंपॉर्टेंट है। कांची का कैलाशनाथ मंदिर किसने बनवाया? तो नरसिंह वर्मन द्वितीय ने बनवाया। किस शैली में है? तो राजसिंह शैली में ये स्थित है कांची का कैलाशनाथ मंदिर। ये I S P C S में और T G T P G T NET J R F में पूछ सकता है। इसमें शिव पार्वती नृत्य प्रतियोगिता को भी दर्शाया गया है। किसमें? कांची का जो कैलाश मंदिर है इसी में शिव पार्वती नृत्य प्रतियोगिता को भी दिखाया गया, अर्थात एक तरफ शिव डांस कर रहे हैं, दूसरी तरफ पार्वती डांस कर रही हैं प्रतियोगिता के रूप में। इसी तरह इस शैली में क्या, इसी तरह इस शैली में इंपॉर्टेंट है, इस शैली में अर्थात इसी तरह इस शैली में ये बना है कौन सा? कांची का कैलाशनाथ मंदिर। महाबलीपुरम का तटीय मंदिर, क्या महाबलीपुरम का तटीय मंदिर जिसे ग्रेनाइट से निर्मित किया गया है, इसे यूनेस्को की विश्व विरासत सूची में रखा गया। बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि विश्व विरासत स्थल या विश्व धरोहर स्थल से अधिकतर I S P C S में क्वेश्चन पूछे जाते रहते हैं दोस्तों, और वनडे एग्जाम में भी पूछे जाते हैं। वनडे एग्जाम में भी ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। आगे बात करते हैं कौन सा है, तो नंदीवर्मन शैली। क्या नंदीवर्मन शैली, इस शैली में मंदिर अत्यंत छोटे छोटे बने गए, यानी कि नंदी, यानी ये चौथा शैली है, क्या चौथे शैली है ये, तो कहाँ पे? गुजरात और गुजरात और राजस्थान में जो विकसित शैली है उनमें यह चौथी शैली है। तो पल्लवों की राजनीतिक स्थिति में कमजोरी का सूचक ये हमें बताता है जो चौथी है नंदीवर्मन शैली, क्योंकि ये इस समय जो मंदिर थे वो छोटे छोटे बने बनने लगे थे। तो इससे हम ये अनुमान लगा सकते हैं इस समय गरीबी ज़्यादा आ गया था। चोल वास्तुकला, अब चोल वास्तुकला के बारे में देखते हैं तो चोल मंदिर स्थापत्य की द्रविड़ शैली से संबंधित है, यानी कि जो चोल है चोल है वो मंदिर स्थापत्य के द्रविड़ शैली से संबंधित है। चोल द्रविड़ स्था, मंदिर स्थापत्य की द्रविड़ शैली से संबंधित है। यहाँ द्रविड़ शैली का क्या, द्रविड़ शैली का ये चोलों ने विकसित किया था। यहाँ द्रविड़ शैली का पूर्ण विकास देखा जा सकता है। क्या पूर्ण विकास देखा जा सकता है, जिसका जिसका प्रारंभ पल्लवों के काल में हुआ था। चोल काल को दक्षिणी भारत भारतीय वास्तुकला का स्वर्ण काल कहा जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट है, दक्षिणी भारतीय वास्तुकला का स्वर्ण काल किसे कहा जाता है? तो चोल साम्राज्य को कहा जाता है। चोलों ने दसवीं ग्यारहवीं सदी में एक विशाल साम्राज्य का निर्माण किया था। ठीक है दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट है। विजयालय यानी कि चोल चोल साम्राज्य में जो प्रथम शासक यानी कि द्वितीय शासक जिसे कहा जाता है वो विजयालय था। और एक और था उसमें अराकांत, क्या अराकांत उसे प्रथम यानी कि वास्तविक चोलों का वास्तविक संस्थापक माना जाता था उसे। अब आगे बात करते हैं, इस विशालता का दर्शन उनके मंदिर निर्माण से मिलता है। इस मंदिर में पिरामिड नुमा शिखर और एक विशाल गोपुरम भी मिलता है, यानी कि प्रवेश द्वार भी देखने को मिलता है। आगे बात करते हैं दोस्तों, इंपॉर्टेंट क्या है, चोल काल का प्रमुख मंदिर तंजौर का बृहदेश्वर मंदिर बहुत इंपॉर्टेंट है। ये एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू के दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट है। तंजौर का बृहदेश्वर मंदिर जो है ये चोल काल से संबंधित है, जिसका निर्माण चोल शासक राजराज प्रथम ने करवाया था। नौ सौ पचासी ईस्वी से एक हज़ार बारह ईस्वी के बीच में करवाया था तंजौर का बृहदेश्वर मंदिर। राजराज प्रथम का इस मंदिर में आकृति भी रखी गई है। यह मंदिर 200 फीट ऊंचा शिखर से युक्त है, बहुत ऊंचा है, ठीक है, इसमें आप दिमाग में छाप लीजिए। इसी तरह चोल शासक राजेंद्र प्रथम ने ग्यारहवीं शताब्दी में गंगई कोंड चोलपुरम में बृहदेश्वर मंदिर का निर्माण करवाया, यानी कि दो बृहदेश्वर मंदिर है, एक गंगई कोंड चोलपुरम में है दोस्तों, एक तंजौर में है, ठीक है। एक ही पत्थर से बनी विशालकाय नंदी की प्रतिमा उल्लेखनीय है। किसमें? बृहदेश्वर मंदिर जो गंगई कोंड चोलपुरम में हमें देखने को मिलता है, जो देश की दूसरी सबसे बड़ी नंदी की प्रतिमा है। पहली जो नंदी की प्रतिमा है आंध्र प्रदेश के लेपाक्षी मंदिर में हम दे, हमें देखने को मिलता है। लेपाक्षी मंदिर क्वेश्चन पूछता है कहाँ पे स्थित है, तो लेपाक्षी मंदिर जो है कहाँ पे स्थित है दोस्तों, तो आप ये कह लें कि लेपाक्षी मंदिर आंध्र प्रदेश में स्थित है। इसको किस काल, किसके, किस शासकों ने बनवाया था, तो चोल शासकों ने इसका निर्माण करवाया था।
आगे बात करते हैं संदर्भ में एक विद्वान फर्ग्यूसन, ठीक है, ये विदेशी एक ब्रिटिश विद्वान है, इसने कहा कि संदर्भ में चोल संदर्भ में चोल कलाकार राक्षस की तरह सोचते थे और जौहरियों की तरह तराशते थे। तो ये क्वेश्चन आ सकता है कि किस काल में किसने कहा था कि चोल कलाकार राक्षस की तरह सोचते हैं और जो जौहरियों की तरह तराशते हैं। तो फर्ग्यूसन, क्या फर फर फर्ग्यूसन ने इसको, इस शब्द को बताया था या इस इस शब्द का वर्णन किया था। वस्तुतः यह कथन चोल मंदिरों की विशालता तो दूसरी तरफ मंदिरों पर बने चित्र और पत्थरों के सूक्ष्म नक्काशी को उद्घाटित करता है। ठीक है, जो ये कथन है ये चोल काल के मंदिरों की विशालता के बारे में भी बताता है और उस पर निर्मित चित्र और पत्थर पत्थरों पर जो सूक्ष्म नक्काशी किया गया है, इसीलिए फर्ग्यूसन ने इसे कहा कि चोल कलाकार राक्षस की तरह सोचते थे और जौहरियों की तरह तराशते थे। चोल साम्राज्य में क्या द्रविड़ शैली में हमें ये देखने को मिलता था, जो पहले लकड़ी पर आकृति बनाई जाती थी, अब वो पत्थर काट के मंदिरों पर भी बनाए जाने लगे, यही विशेषता था। आगे बात करते हैं दोस्तों विजयनगर स्थापत्य। क्या विजयनगर स्थापत्य बहुत इंपॉर्टेंट है। तो क्या क्या है विजयनगर स्थापत्य में? विजयनगर मंदिर स्थापत्य की द्रविड़ शैली का प्रतिनिधित्व करता है, ये द्रविड़ शैली का प्रतिनिधित्व करता है। कौन? विजयनगर स्थापत्य। वस्तुतः विजयनगर साम्राज्य का उद्भव जो है तेरह सौ छत्तीस ईस्वी में, यानी कि विजयनगर साम्राज्य के साथ ही शुरू होता है, जो तुंगभद्रा नदी के किनारे अवस्थित था। इसकी राजधानी हम्पी थी। किसकी राजधानी? विजयनगर की राजधानी क्या थी? हम्पी थी। और यहाँ शासक कृष्णदेव राय के काल में बना बिट्ठा स्वामी मंदिर। क्या बिट्ठा स्वामी मंदिर एवं हजारा मंदिर उल्लेखनीय है। हजारा राम मंदिर बहुत इंपॉर्टेंट है। बिट्ठा स्वामी मंदिर और हजारा राम मंदिर किसने बनवाया था? तो कृष्ण कृष्णदेव राय ने बनवाया था। किस शैली में है? तो द्रविड़ शैली में है दोस्तों। विजयनगर मंदिर निर्माण कला में गोपुरम को राय गोपुरम कहा गया, यानी कि विजयनगर साम्राज्य में जो मंदिर का प्रवेश द्वार होता था, गोपुरम होता था, उसे राय गोपुरम कहा गया है। साथ ही मंदिरों में अम्मन, क्या अम्मन मठ एवं कल्याण मंड <clears throat> कल्याण मंडप उल्लेखनीय संरचना है। अम्मन मठ किसी देवी को समर्पित है, जबकि जबकि कल्याण मंडप मंडप जो है विशालकाय सभा भवन होता था। जो कल्याण मंडप होता था, क्वेश्चन पूछेगा कल्याण मंडप का उपयोग किसके लिए? तो विशालकाय सभा भवन के लिए उपयोग होता था, जिसमें सैकड़ों मंडप, जिस जिसके अंतर्गत सैकड़ों मंडप क्या होते थे? सैकड़ों मंडप मौजूद होते थे। और बात करते हैं विजयनगर साम्राज्य के शासक हिंदू धर्म के अनुयायी थे। किसके थे? हिंदू धर्म के अनुयायी थे। अतः इन्होंने मंदिर निर्माण को प्रोत्साहित किया। इनकी राजधानी हम्पी में बना विरूपाक्ष मंदिर बहुत प्रसिद्ध है, विश्व प्रसिद्ध है दोस्तों विरूपाक्ष मंदिर। ये विजयनगर साम्राज्य में बनाया गया है।
विजयनगर साम्राज्य क्या विजयनगर अर्थात राज्य में बना लेपाक्षी मंदिर नंदी प्रतिमा निर्माण के लिए जाना जाता है। और जो नंदी प्रतिमा का सबसे बड़ा प्रतिमा कहाँ पे है? वो आंध्र प्रदेश में है। ठीक है दोस्तों, कहाँ पे है? आंध्र प्रदेश में है ये लेपाक्षी। ठीक है, कहाँ? यही लेपाक्षी। और बात करते हैं, यह देश की सबसे बड़ी स्मारक नंदी प्रतिमा है ये लेपाक्षी मंदिर में। लेपाक्षी मंदिर में बनी नव्यशाला, नव्यशाला शिव के नृत्य से जुड़ी हुई है। नव्यशाला जो लेपाक्षी मंदिर में बनाया गया है वो नृत्यशाला से जोड़ा जोड़ा गया है। ठीक है, ऐसा विद्वान जोड़ते हैं। और बात करते हैं, विजयनगर साम्राज्य के पश्चात वहाँ नायकों का शासन स्थापित हुआ। यह नायक सैनिक सामंत थे। ठीक है, इसी क्रम में सत्रहवीं शताब्दी के मध्य में तिरु तिरुमलाई नायक के काल में सुंदरेश्वर मंदिर एवं मीनाक्षी मंदिर का निर्माण किया जाता था। लेपाक्षी मंदिर, लेपाक्षी मंदिर तेरहवीं शताब्दी में हुआ है और सत, सत, सत्रहवीं शताब्दी में मीनाक्षी मंदिर। तो ये कंफ्यूजन वाला है दोस्तों, इसे आप कंफ्यूज मत होइएगा। और जबकि दोनों द्रविड़ शैली में बनी है। ठीक है, मीनाक्षी मंदिर किसने बनवाया है? तो ये नायक सैनिकों ने बनवाया है। और जबकि लेपा लेपाक्षी मंदिर को तो विजयनगर साम्राज्य के लोग कृष्ण राय द्वितीय ने बनवाया था। और बात करते हैं, कृष्णदेव राय ने बनवाया था लेपाक्षी मंदिर को। सु, सुंदरेश्वर क्या बहुत इंपॉर्टेंट है, सुंदरेश्वर मंदिर शिव को समर्पित है। जबकि मीनाक्षी मंदिर, मीनाक्षी मंदिर जो है दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है, जबकि मीनाक्षी मंदिर देवी मीनाक्षी के रूप में पार्वती को समर्पित किया गया है। इन मंदिरों को मीनाक्षी मंदिर के नाम से जाना जाता है। क्या? इन मंदिरों को जो है मीनाक्षी मंदिर के नाम से जाना जाता है। वस्तुता क्या? वस्तुता मीनाक्षी मंदिर का निर्माण तमिलनाडु के मदुरई नगर में, मदुरई नगर के वैगई, क्या वैगई नदी के दक्षिण में देखने को मिलता है। क्या? जो दक्षिण दक्षिण भारत में सत्रहवीं शताब्दी में विकसित हुए हैं मंदिर, वो हमें मदुरई नगर में देखने को मिलते हैं। और बात करते हैं, इसका विकास हुआ है मीनाक्षी मंदिर की दीवारों एवं स्तंभों पर अनेक आकृतियां बनी हुई हैं। तो ये क्वेश्चन पूछता है दोस्तों कि निम्नलिखित क्वेश्चनों में ये I S P C S के लिए इंपॉर्टेंट है, इसीलिए यहाँ पे हम बता रहे हैं। क्वेश्चन पूछता है निम्नलिखित में से किस किसमें शैल चित्रकारी किया गया है, जैसे अजंता, ठीक है, अजंता में, और उसके बाद मीनाक्षी में, लेपाक्षी में, या इनमें सभी। तो ऑप्शन तीनों सही है, आप सभी में किया गया। अजंता की गुफाओं में भी चित्रकारी देखने को मिलता है, लेपाक्षी मंदिर में के चित्र दीवार पर भी हमें चित्रकारी देखने को मिलता है। इसके साथ साथ मीनाक्षी जो मंदिर है उसमें भी दीवार के चित्रों पर दीवार दीवार पर चित्र बनाए गए हैं। ठीक है, यानी शिल्प चित्रकारी की गई है। गोपुरम सबसे बड़ा होता है दोस्तों, मीनाक्षी मंदिर का गोपुरम सबसे बड़ा है, जो दक्षिणी भारत में द्रविड़ शैली में बनाए गए हैं गोपुरम, क्या यानी कि द्वार, गोपुरम का अर्थ होता है द्वार, ठीक है, प्रवेश द्वार। तो वो सबसे बड़ा हमें कहाँ देखने को मिलता है? मीनाक्षी मंदिर में। इसे दिमाग में छाप लीजिए और कॉपी में भी उतार लीजिए, I S P C S के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। आगे बात करते हैं दोस्तों, तो आगे क्या है, बेसर नगी, बेसर बेसर क्या? बेसर शैली के प्रमुख, बेसर शैली के प्रमुख मंदिर, ये तीसरा शैली है। नागर के बारे में बात कर चुके, द्रविड़ शैली के बारे में बात कर चुके, अब लास्ट में बच्चा क्या है? बेसर शैली के प्रमुख मंदिर। तो बेसर शैली जो है नागर एवं द्रविड़ शैली का मिश्रण है। यह शैली, इस शैली के प्रमुख केंद्र जो है चालुक्य वंश के अंतर्गत आने वाले हैं, ठीक है। जो बेसर है वो चालुक्य ने बनवाया था। कब बनाया था? चालुक्य आने वाले ऐहोल एवं वातापी या बादामी क्षेत्र आते हैं। ऐहोल में सत्तर से अधिक मंदिर हैं, यानी कि किसके? बेसर के। और इसी के साथ में, इसी के साथ में जिनमें रवि कीर्त द्वारा बनाया गया कौन? मांग, मांगुती जैन मंदिर। क्या मांगुती जैन मंदिर सबसे उल्लेखनीय है। इसको किसने बनवाया था? रवि कीर्त वर्मन ने बनवाया था। आगे बात करते हैं दोस्तों, बेसर शैली में ही इसमें क्या कहा गया है, बात किया गया। इसी तरह वापाती, क्या वातापी की गुफा में शिव विष्णु, शिव विष्णु एवं जैन तीर्थकर पार्श्वनाथ से संबंधित मंदिर बने हुए हैं। किस शैली में? तो बेसर शैली में, ठीक है। किस शैली में दोस्तों? सॉरी, किस शैली में? बेसर शैली में, ठीक है दोस्तों, बेसर शैली में। और बात करते हैं कि राष्ट्रकूट शासक, राष्ट्रकूट शासक में, शासन में बने मंदिर, बने मंदिर भी बेसर शैली से युक्त है। महाराष्ट्र के औरंगाबाद के पास एलोरा नामक स्थान पर राष्ट्रकूट यानी कि एलोरा जो गुफा है दोस्तों, वहाँ पे राष्ट्रकूट शासक कृष्ण प्रथम ने कैलाशनाथ मंदिर, ठीक है, कैलाशनाथ एरोना, एलोरा में कैलाशनाथ मंदिर किसने बनवाया था? तो कृष्ण प्रथम ने, राष्ट्रकूट, राष्ट्रकूट का शासक कृष्ण प्रथम ने बनवाया था कैलाशनाथ मंदिर, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट, इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से निर्माण करवाया, जिसमें द्रविड़ शैली का शिखर, मंडप एवं गोपुरम बने हैं। जबकि इसी मंदिर में नागर शैली, क्योंकि ये बेसर शैली, बेसर शैली है तो नागर मिश्रण है कि खास बात यह है इसमें बनाने के लिए पहाड़, पहाड़ी को ऊपर से नीचे की ओर तराशते हुए बनाया गया, अर्थात ऊपर से इसको कटाई करते हुए नीचे तक लाया गया। एलोरा में, एलोरा में ब्राह्मण, बौद्ध, जैन से संबंधित गुफाएं, मंदिर बनी है। बहुत इंपॉर्टेंट है। एलोरा में संबंधित किस प्रकार के हमें देखने को मिलते हैं, तो एलोरा में तीनों धर्म देखने को मिलता है, ब्राह्मण, बौद्ध और जैन धर्म, ठीक है। लास्ट दोस्तों, अब ये इस लेक्चर का रा-, राष्ट्रकूटों के समय, क्या राष्ट्रकूटों के समय, राष्ट्रकूटों के समय बॉम्बे के निकट एलीफेंटा द्वीप पर एलीफेंटा गुफा का निर्माण किया गया है। यह मंदिर शिव को समर्पित है। जो राष्ट्रकूटों के द्वारा एलीफेंटा में बनवाया गया है, किससे संबंधित है? तो शिव से संबंधित है दोस्तों। जबकि दो मंदिर जो है बौद्ध चैत्य से भी हम वहाँ पे मिले हुए हैं। कहाँ पे? तो एलीफेंटा, एलीफेंटा में दो धर्म है, कौन कौन से? बौद्ध धर्म और शैव धर्म।
यहाँ शिव के तीन मुख बने हैं, यानी कि त्रिमूर्ति जिसे कहा गया है, ठीक है। तो त्रिमूर्ति कहाँ पे बना है? एलीफेंटा में। ये विश्व विरासत शामिल, विश्व विरासत, विश्व विरासत स्थल में एलीफेंटा को शामिल किया गया है। और इस, इसी में बौद्ध धर्म को भी कहानियाँ जुड़ी हुई हैं, यानी कि बौद्ध धर्म की कहानियाँ जुड़ी हुई हैं। इसी के साथ दोस्तों ये लेक्चर समाप्त होता है। नमस्कार, जय हिंद।